Hello students, welcome to digital platform of Winsome International School. आज पढ़ने वाले हैं class 8 का बहुत ही अच्छा चैप्टर जिसका नाम है force and pressure. तो मूव करते हैं एक्सरसाइज पे, जिसमें मेरा क्वेश्चन नंबर 1 क्या बोल रहा है, give two examples each of situations in which you push और pull to change the state of motion. ऐसी दो सिचुएशंस बतानी है जिसमें आपको पुश, पुश मतलब धक्का और पुल, पुल मतलब अपनी तरफ खींचना, इस वजह से स्टेट ऑफ मोशन में चेंज हो रहा है। स्टेट ऑफ मोशन हमने क्या समझा था, अगर मेरी स्पीड में चेंज हो रहा है, अगर मेरी डायरेक्शन में चेंज हो रहा है। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, कोई भी आप दो एग्जाम्पल ले सकते हो। पहला एग्जाम्पल अपन पुश का ले लेते हैं। पुश अपन किसको करते हैं भाई, आप ड्रॉवर को पुश कर सकते हो। आपने क्या किया, push the drawer, push the box, ठीक है। इसकी वजह से भी क्या सकता है, इसके एग्जाम्पल अपन क्या ले सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं। फर्स्ट क्या हो गया, अगर मैं पुश की बात करूं तो अपन क्या कर सकते हैं पुश में कि भाई push the box, push the box, उस वजह से भी क्या हो गया, बॉक्स में चेंज आ गया। और क्या कर सकते हैं अपन, push, push the window, window को भी अपन क्या कर सकते हैं पुश, जिस वजह से क्या हो जाती है, वो बंद हो जाती है, अपन करते हैं ना पुश, ठीक है। वैसे ही पुल की बात कर ली जाए तो पुल क्या होता है, अपन क्या कर सकते हैं, पुल के अंदर आप क्या कर सकते हो, pull the drawer, pull the drawer. और क्या कर सकते हैं अपन पुल में, पुल दी गेट्स या पुल दी डोर्स। हम डोर्स को भी क्या करते हैं पुल। इन दोनों ही वजह से क्या हो रहा है अपना पुश और पुल की वजह से स्टेट ऑफ मोशन में चेंज हो रहा है। ये मेरे एग्जाम्पल थे, आप अपने नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स सोच सकते हो। सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, give two example of situations in which applied force cause a change in the shape of an object. कि अगर मैं force को अप्लाइड कर रहा हूं तो उसके जो शेप है उसमें कैसा चेंज आ रहा है। तो कैसे आ सकता है सर, आप बैलून्स का एग्जांपल ले सकते हो। जब भी मैं बैलून्स को क्या करता हूँ, थोड़ा सा प्रेस करता हूँ, उनके शेप में क्या आ जाता है, चेंज आ सकता है। और क्या ले सकते हो सर, आप रबड़ ले सकते हो, रबड़ को भी मैं स्ट्रेच करता हूँ, वो अपने ओरिजिनल शेप से हट जाता है। स्पॉन्ज ले सकते हो, स्पॉन्ज को भी मैं ऐसे प्रेस करता हूँ तो वो भी अपने शेप को चेंज कर लेता हूँ। तो ये क्या हो गया, नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स हो गए जिनसे force की वजह से उनके शेप में क्या आ रहा है, चेंज आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा क्या बोल रहा है, fill in the blanks in the following statement. हमें क्या करना है, fill in the blanks. To draw a water from a well we have to lift, we have to क्या करना है, लिफ्ट। यहाँ पे क्या आ जाएगा, लिफ्ट एट द रोप। हमको क्या करना पड़ेगा, लिफ्ट करना पड़ता है या फिर पुल द करना पड़ता है, ठीक है। दोनों ही सूरतों में हमें रोप क्या आ रही है, ऊपर आ रही है। A charge body An uncharged body towards it, ठीक है, एक चार्ज बॉडी और दूसरी मेरी क्या है, अनचार्ज बॉडी है, तो क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, रिपेल करेंगे, क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। एक चार्ज बॉडी एक अनचार्ज बॉडी को क्या करती है, अट्रैक्ट करती है। थर्ड क्या बोल रहे हैं, to move a loaded trolley we have to, अगर मुझे एक लोडेड ट्रॉली को लोड करना है, मतलब क्या करना है, to move a loaded trolley, अगर लोडेड ट्रॉली को मुझे क्या करवाना है, मूव करवाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, पुश करना पड़ेगा, या फिर क्या करना पड़ेगा, we have to applied force on it, applied force, कैसा फोर्स, पुश वाला फोर्स, ठीक है। थर्ड क्या बोल रहा है, the north pole of a magnet, the north pole of the another, अगर दोनों ही पोल, ये भी नॉर्थ पोल है और ये भी मेरा क्या है, नॉर्थ पोल है, तो ये क्या करेगा, रिपेल करेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था लाइक पोल्स हमेशा क्या करते हैं, रिपेल करते हैं, और अनलाइक फोर्स क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। होप ये वाले फिलअप्स भी आपको अच्छे से समझ आए होंगे। नेक्स्ट मूव करते हैं अपन। ये बोल रहा है an archer stretches her bow while taking aim at the target, she then releases the arrow which begins to move towards the target. Based on this information, fill up the gaps in the following statement using the following terms. इसने क्या बोला कि एक आर्चर अपने बो को क्या करता है, स्ट्रेच करता है, उसके बाद उसको छोड़ देता है, जिस वजह से वो अपने टारगेट पे क्या करता है, मूव करता है। एक सिनेरियो दिया है, इस सिनेरियो को समझते हुए मुझे क्या करना है, कुछ क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। To stretch the bow the archer applies a force that cause a change in its, भाई अगर एक फोर्स को मैं अप्लाई कर रहा हूं इस पे, एक बो पे, तो आर्चर ने क्या कर दिया, उसका शेप में चेंज कर दिया, चेंज इन इट्स शेप। तो पहले में क्या आ जाएगा, मेरा शेप आ जाएगा, मैंने क्या किया, उसके शेप में चेंज कर दिया। सेकंड क्या बोल रहा है, the force applied by the archer to stretch the bow in example of, जो मैंने फोर्स को अप्लाई किया, ठीक है, तो एक आर्चर ने उस फोर्स को अप्लाई किया, तो किसका एग्जाम्पल है, तो मैंने क्योंकि अपना क्या लगाया, मसल पावर लगाया, तो ये किसका एग्जाम्पल हो गया मेरा, मस्कुलर फोर्स का। मस्कुलर फोर्स कैसा हो गया ये, मस्कुलर फोर्स, क्योंकि विदाउट मसल पावर मैं उसको स्ट्रेच नहीं कर सकता। तीसरा बोल रहा है the type of force responsible for a change in state of motion of the arrow is an example of, क्योंकि ये किसका एग्जाम्पल है, कॉन्टेक्ट फोर्स का एग्जाम्पल है या नॉन कॉन्टेक्ट फोर्स का एग्जाम्पल है। उसको मैंने स्ट्रेच करने के लिए क्या उसको मुझे टच करना पड़ा, फिजिकली टच करना पड़ा, तो यस सर फिजिकली टच करना पड़ा, तो फिर सर वो किसका एग्जाम्पल हो गया, तो किसका एग्जाम्पल हो गया मेरा, कॉन्टेक्ट फोर्स का एग्जाम्पल हो गया। किस फोर्स का एग्जाम्पल हो गया, कॉन्टेक्ट फोर्स का। फोर्थ वन क्या बोल रहा है, while the arrow moves towards its target the force acting on it are due to, जब वो टारगेट की तरफ मूव कर रहा था तो उस पे कौन कौन से फोर्स एक्ट कर रहे थे, तो उस पे एक तो मेरा फोर्स एक्ट कर रहा था ग्रेविटी का और एक फ्रिक्शन का। भाई उसको रोकने के लिए भी तो चाहिए ग्रेविटी, और फ्रिक्शन क्या आ रहा है उसको, जब भी अपन कोई चीज मूव करवाते हैं उसको रोकने के लिए हमेशा क्या होता है, फ्रिक्शन लगता है, और नीचे की तरफ उसको कौन खींच रहा है, तो ग्रेविटी। <clears throat> तो ड्यू टू अपन क्या बोल सकते हैं, ग्रेविटी।
एंड क्या बोल सकते हैं, friction of air, friction of air. Hope ये वाले एमसीक्यूज या ये फिलअप्स आपको अच्छे से समझ आए होंगे। इसी के साथ मैं मूव करता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, in the following situation identify the agent exerting the force and the object on which it acts, state the effects of the force in each case. इसमें दो चीजें बतानी, एक तो एजेंट, एजेंट मतलब कि कौन उसको अप्लाई कर रहा है, कौन उस फोर्स को क्या कर रहा है, अप्लाई कर रहा है, और उस फोर्स को अप्लाई करने के बाद मुझे उसके क्या इफेक्ट्स दिख रहे हैं, दोनों चीजें मुझे इस केस में बतानी है। Squeezing a piece of lemon between the finger to extract its juice. मुझे सबसे पहले तो ये जो स्टेटमेंट है squeezing the piece of lemon, तो स्क्वीज, अगर मुझे एक लेमन के पीस को स्क्वीज करना है, जैसे अपन क्या बनाते हैं, लेमन वाटर बनाते हैं, लेमन जूस बनाते हैं, तो स्क्वीज करने के लिए मुझे क्या लगानी पड़ रही है, तो सबसे पहले तो जो फोर्स लगा रहा हूं मैं, मैं जो क्या लगा रहा हूं फोर्स, वो कौन से लगा रहा हूं, मस्कुलर फोर्स, मस्कुलर फोर्स। और उस फोर्स की वजह से मुझे क्या चेंज दिख रहा है, तो मुझे क्या दिख रहा है, उसके शेप में चेंज आ रहा है, जिस वजह से उसका जूस क्या हो गया, पूरा का पूरा निकल गया। तो मस्कुलर फोर्स आ गया। State the effect of force in each case, ठीक है, तो इफेक्ट क्या पड़ रहा है, उसका जूस निकल गया, चेंज इन शेप। इफेक्ट मुझे क्या दिखेगा, तो उसके शेप में चेंज आ जाएगा, शेप क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं, taking out paste from a toothpaste tube. उस टूथपेस्ट, इसमें भी मुझे क्या लगानी पड़ रही है, अगर मैं फोर्स की बात करूं तो मुझे क्या लगानी पड़ रही है, मस्कुलर फोर्स, मस्कुलर। और इफेक्ट अगर मैं देखूं तो इफेक्ट में क्या आता है इसका, चेंज इन शेप, शेप क्या हो जाएगा मेरा, चेंज हो जाएगा। थर्ड क्या बोल रहा है, a loaded, a load suspended from a spring while its other end is on the hook fixed to a wall. इसमें भी सेम चीज है, अगर एक लोड को मैं लगा रहा हूं स्प्रिंग पे और नीचे क्या लगा है ऑब्जेक्ट, तो उस वजह से क्या होगा, लोड नीचे की तरफ खींचेगा, मतलब ग्रेविटी तो क्या लगा रही है, इस केस में मुझे क्या दिख रहा है कि ग्रेविटी तो क्या कर रही है, पुल कर रही है, ग्रेविटी फोर्स क्या कर रही है, पुल, और इस वजह से भी क्या हो रहा है, शेप में चेंज आ रहा है, शेप चेंज। दोनों ही सूरतों में आप चीजें लिख सकते हो। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, an athlete making a high jump to clear the bar at certain height. अगर एक एथलीट जंप लगा रहा है एक सर्टेन हाइट को कवर करने के लिए, तो वो भी क्या लगा रहा है, जंप लगाने के लिए भी उसको क्या चाहिए, मसल पावर चाहिए। क्या चाहिए, मसल पावर या मसल फोर्स, मस्कुलर फोर्स चाहिए। और इफेक्ट क्या पड़ रहा है कि भाई वो आराम से ग्रेविटी को ओवरकम करके अपनी हाइट को अचीव कर पा रहा है। होप ये वाली चीजें भी आपको अच्छे से समझ आई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। A blacksmith hammers a hot piece of iron while making a tool. How does the force due to hammering affect the piece of iron? एक जो ब्लैकस्मिथ, जो आपका लोहार होता है, वो जोर से हैमर करता है एक पीस ऑफ आयरन पे, जिस वजह से क्या हो रहा है, how does the force due to hammering affect the piece of iron. उस फोर्स की वजह से उस पीस ऑफ आयरन पे क्या इफेक्ट पड़ रहा है। इफेक्ट क्या पड़ रहा है कि भाई जैसे ही मैं जोर से उस पे आयरन पे मारूंगा, लेट्स से मेरी क्या होगी, आयरन रॉड होगी, इस पे मैं क्या कर रहा हूं, हैमरिंग कर रहा हूं। मैं क्या लगा रहा हूं, एक हैमर से पुश कर रहा हूं, हैमर से क्या कर रहा हूं, लगा रहा हूं। तो इस वजह से क्या होगा, इसके शेप में क्या आएगा, चेंज आएगा, शेप चेंजेस। और इसके शेप चेंज होने से मैं अलग-अलग टाइप के टूल बना सकता हूँ। तो मेरी जो मस्कुलर Force है, मेरी जो हैमर कहां से आ रही है, मस्कुलर Force की वजह से आयरन रॉड में क्या हो रहा है, चेंज इन शेप हो रहा है। होप ये वाला आंसर भी आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्या है, an inflated balloon was pressed against a wall after it has been rubbed with the piece of synthetic cloth. It was found that the balloon sticks to the wall. What force might be responsible for the attraction between the balloon and the wall? एक बैलून लिया, उसको मैंने एक क्लोथ के साथ क्या किया, रब किया, और जैसे ही मैंने उसको वॉल के पास रखा तो मैंने देखा बैलून क्या हो गया, चिपक गया, या क्या मैं बोल सकता हूँ उसने स्टिक कर लिया। तो ये जो हो रहा है, सबसे पहले तो किसकी वजह से हो रहा है, ये मेरा इलेक्ट्रोस्टैटिक Force की वजह से हो रहा है। इलेक्ट्रोस्टैटिक Force, इलेक्ट्रोस्टैटिक Force कहां से आती है, ये क्या होती है, due to charges, due to charges. Charges कैसे आ रहे हैं, जैसे ही भाई मेरा जो बैलून था, जैसे मेरा क्या जो बैलून था, मैंने जब उसको रब किया, एक क्लोथ से क्या किया, रब किया, तो इस बैलून में क्या आगे चार्जेस आ गए। कैसे आगे, चार्जेस आ गए। और ये जो मेरी वॉल थी, ये जो मेरी क्या थी, वॉल, ये मेरी क्या है, वॉल, और ये मेरा क्या है, क्लोथ है। ये मैंने इसको क्या ले लेते हैं, ये जो है ये क्लोथ है, ये मेरा क्या है, क्लोथ है। तो जैसे ही इस पे चार्जेस आए और मैं इस बैलून को यहां लेके गया, तो यहाँ पे क्या है, प्लस चार्जेस हो गए, और ये क्या है, न्यूट्रल। तो इनमें क्या हो गया, जब भी एक चार्ज बॉडी, जब भी मैं क्या बोलता हूं, चार्ज बॉडी और अनचार्ज बॉडी, अनचार्ज बॉडी क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। इस वजह से मुझे क्या दिखता है, ये दोनों चिपक जाते हैं। इस वजह से हो रहा है सर, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक Force की वजह से हो रहा है, due to charges, due to charges. Next question की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहे हैं, name the forces acting on the plastic bucket containing water held above the ground level in your hand. Discuss why the force acting on the bucket do not bring a change in its state of motion. भाई एक बकेट आपने पकड़ रखी है, ये क्या है, मान लेते हैं बकेट है, और इसके अंदर क्या है, पानी भरा हुआ है।
इसके अंदर क्या है, मान लो पानी भरा हुआ है, तो ये क्या है आपकी बकेट, ये क्या है बकेट। तो सबसे पहले जो बकेट है उस पर कौन सा Force लग रहा है, तो उस पर जो Force लग रहा है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है, कौन सा लग रहा है, एक तो ये वाला ग्रेविटी Force लग रहा है, ग्रेविटी Force लग रहा है due to gravitation. Downward direction में क्या लग रहा है, ग्रेविटी Force, और उसकी शेप में चेंज नहीं आ रहा क्योंकि उतने ही अमाउंट का अपन मस्कुलर Force देते हैं ताकि बैलेंस हो सके, उतनी अमाउंट का मैंने क्या दे दिया, मस्कुलर Force दे दिया, इस वजह से दोनों में कोई भी चेंज नहीं आता है। तो डिस्कस में हमें यही लिखना है, the force acting on the bucket do not bring a change in its state of motion due to the equal amount of muscular force that we applied on the bucket. तो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। A rocket has been fired upwards to launch a satellite on in its orbit. Name the two forces acting on the rocket immediately after leaving. मान लो ये मैं एक रॉकेट बना लेता हूँ, ये मैंने क्या बना लिया, रॉकेट बना लिया, और यहां से क्या आ रही है आपकी गैस आ रही है, यहां से पूरी क्या आ रही है, अच्छे से गैसेस आ रही है। तो जो गैसेस है ये जो Force अप्लाइड कर रही है, ये Force कहां लगा रही है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो एक तो जो Force लग रहा है वो क्या लग रहा है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्या लग रहा है, ग्रेविटी Force, ग्रेविटी Force लग रहा है। और जो अपवर्ड डायरेक्शन में उसमें क्या लग रहा है, पुश Force, जो गैसेस दे रही है, जो मुझे क्या दे रही है, जैसी गैस या हीट करती है तो मुझे क्या मिलता है, एक अपवर्ड Force मिलता है। तो जैसे वो हमारे तो ग्रेविटी तो एनी टाइम नीचे रखी रही है, बट उस ग्रेविटी से ज्यादा एक पुश Force भी मुझे दे रहा है जो उस रॉकेट को क्या लगा रहा है, अपने ऊपर हवा में लेता हुआ जा रहा है। इसी के साथ मूव करते हैं next. When we press the bulb of dropper with its nozzle kept in water, air in the dropper is seen to escape in the form of bubbles. Once we release the pressure on the bulb, water gets filled in the dropper. The rise of water in the dropper is due to the rise of water in the dropper. जैसे ही नोजल में डाला तो पानी का क्या आ गया, अपने ऊपर आ गया। तो ये जो राइज हो रहा है, ये राइज किसकी वजह से हो रहा है, मेरा एटमॉस्फेरिक Pressure. किसकी वजह से होता है, एटमॉस्फेरिक Pressure की वजह से। तो अपन ने एक एक करके सारे क्वेश्चंस को अच्छे से डिस्कस कर लिया, उनसे रिलेटेड कॉन्सेप्ट भी समझ लिए। इसी के साथ मैं इस वीडियो को क्या करता हूं, एंड करता हूं, और इस चैप्टर का भी मैं क्या करता हूं, एंड करता हूं। तो तब तक के लिए keep learning, keep growing, thank you.